नमस्कार साथियों जय इंचे भरत स्वागर दिफ सभी का उल एक्जाम्पलिस पे मैं हूं रोईत करा दोस्तों असिस्टन प्रोफिसर एक्जाम को लेके बहुत बड़ी अपडेट आचुकी है जिससे आपका रिजल्ट भी क्या है जुड़ा हुआ है जिया रिजल्ट इस नोटीफिकिशन में आको देखने को मिलेगा जो मैंने वीडियो बनाया ता जिसमें कहा था कि रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा है अभी तक रिजल्ट जारी क्यों नहीं गिया गया, तो मैंने आपको बताया था, 87 और 13 परसंट का जो लफड़ा है, वो चल रहा था, तो उसकी जो list है, वो बनाई जारे थी, क्योंकि इतने सारे पोस्ट है, हदा तो जायर से बाद है, सभी में 87 और 13 परसंट की जो list है, वो बनाई जारे थी, तो वो ही list जो है, आज जारी कर दी गई है 87% और 13% की ताकि इन जो 87% परोको पता रहे कितने लोगों को बुलाना है 13% पर पता रहे है liotta प्रोविज्णल में किते लोगों को बुलाना है त्यूंकि 13% का भविष्ट जो है वो कोट तै करेगा कि आरक्षन OBC को देना है या फिर आरक्षन नहीं देना हो नहीं देना है तो वो सीटे यूर में काउंट हो जाएंगी तो मेरे पीछे अगर आप देख सकते हैं तो यहाँ पर लगबक सभी जितनी आपकी क्या है पोस्ट थी SC की आना उसका आपको दे रखा है इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर बॉटनी की तो बॉटनी की यहाँ पर आप देख रहे हैं यू आर में लेसे अब देखें यहाँ पर 87% में 42 पोस्ट और OBC में 15 पोस्ट और यह क्या है आपकी तीन-तीन यह कालपनिक है मतलब जिसके उसमें फैसला जाएगा उसको मिल जाएंगी हाना तो यह आपका ऐसी मद्द प्रदेश की मूल महिला हैं तो उनके लिए आप आप देखने 14 या पांच अब जिसके पास फैसला होगा तेरा वाला तो वह सीड जो एक यह दिख रही है वह उसके खाते में चली जाएगी हाना ऐसी आप बाकी भी देख सकते हैं हाना यहाँ पर chemistry का दे र कैलिस जारी कर दी गई है तो इससे यह हो चुका है कि आपका जो रिजल्ट है जी है आपका जो रिजल्ट है वह क्या हो सकता जल्दी जारी हो Sakता है जायए कि आपका अगर interview के लिए कॉल आ जाता है तो आप लग जाई एंटर्व्यू की तयारी में अब होगा शर दिसंबर और जनवरी दे रखा है इंटर्व्यू का डेत जी पह सुर्णबर जनवरी इंटर्वियू की दे रखी है यहाँ पर अगर आप तो देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं यह को केलेंडर आपके लिए रहा जिसमें आप देखेगा यहां पर 23 नंबर पे अना असिस्टन परफिशर 2022 दिसंबर और जन्वरी तो आपका इंटर्विव दिसंबर जन्वरी में होने की संभावना है और रिजल्ट हो सकता है रिटन का अभी एक दो दिनों में या इस वीक में जारी कर दि लिए रिजल्ट को जारी करने में तो यह जिन लोग के अच्छे मार्स हैं इंटर्विव की त्यारी पर लग जाईए हादा क्योंकि इंटर्विव दिसंबर जन्वरी में आपका 100% होई जाएगा इसके अलावा 2025 के लिए भी आप त्यारी कर लीजेगा क्योंकि 2025 में भी न् न्यू वेकेंसी भी जल्दी आएगी क्योंकि MP7 का MP7 का एक्जाम हो रहा है जो कि 15 दिसंबर को है तो फॉर्म इसके फिर से खुलेंगे MP7 के अभी अभी आप लेट फीस के साथ क्या है फॉर्म भर सकते हैं अला लेकिन हो सकता है फिर से MP7 के फॉर्म जो है आपके खुलें रही बाद 2025 की नू वेकेंसी की तो लगबग 2000 पदों के आसपास में वेकेंसी आने की संभावना है और मार्च अप्रेल तक चांसिस यह हैं कि यह एक्जाम भी करवा सकते हैं पिछली वेकेंसी को लेट होने का कारण एक तो कारण था MP7 का नोटिफिकेशन बाद में आया थ पहला लेट हुआ तो साथ में जाहिर सी बात है अतिती विदान वाला जो केस लगा उलगा था उस फिलेट हुआ वो मुद्र नहीं है अना तो जाहिर सी बात है आपकी नई वेकेंसी जब आएगी तो आपको इतना टाइम नहीं मिल देगा जितरने सिन बिला तो अभी से recorded classes भी मिल जाएंगी mk10 coupon code का use कर सकते हैं extra discount के लिए इसके लाबा कोई doubt लगता है तो आप इस नंबर पे call करके अधिक जानकारी भी ले सकते हैं साथ में अगर कर रहे हैं mp set की त्यारी त्यारी में भी आपको live badge मिल जाएगा live class मिल जाएगी जी हाँ और यह बैज भी आपका triple line का है इसे भी आप join कर सकते हैं complete live badge new badge अभी start हुआ है mp set का दो सितंबर से जी हां दो सितंबर से new badge आपका क्या है start हुआ है यह आप join कर सकते हैं तो मिलता हुमें आप लोग उससे नई update के साथ नई vacancy के साथ नई वीडियो के साथ कोई doubt लगे तो comment section में ज़रूर पुछेगा जय इंचे भरत धन्यवाद